सो Chamatkar Church tv में आपका स्वागत है। परमेश्वर के लोगों, आज हम लोग चर्च की असलियत प्रोग्राम में इकट्ठे हुए हैं और आज मैं आपसे मिलाना चाहता हूँ। हमारे बीच में एक बहन है और इनका नाम नीलम है।
हाँ जी।
नीलम है। तो आप मुझे थोड़ा सा ये बताइए कि आप जब प्रभु में नहीं थे उससे पहले आपका कैसे था जीवन, कैसा था?
उससे पहले ये था, ख़त्म नहीं हुए थे और कुछ नहीं था, बहुत ज़्यादा बीमार रहती थी, दुष्ट आत्माएं।
खत्म नहीं हुए थे मतलब अभी मरे नहीं थे, ऐसा कहूँ भी मरे नहीं थे, बाकी सब कुछ हो गया था।
हाँ जी, मरे। हाँ जी, एक सिर्फ मेरी आंखें और कान काम करते थे।
हम्म, ऊंची आवाज में थोड़ा सा।
तीन महीने ऐसी हालत हो गई थी मेरी। तीन तीन आत्माओं ने मेरे को जकड़ा हुआ था।
तीन आत्मा यानी कि तीन दुष्ट आत्माएं थी।
हाँ जी, तीन दुष्ट आत्माओं ने जकड़ा हुआ था मेरे को।
तो कितने को समय से दुष्ट आत्मा थी आपके जी?
मेरा बच्चा होने वाला था तब से पेट में था जब से, और आ, हो गया था वो चौबीस साल का हो चुका तब तक थी मेरे अंदर।
ओके, तो जब बच्चा होने वाला था आपके पेट में था तो उस समय दुष्ट आत्मा ने अटैक किया और अभी वो चौबीस साल का है, तो फिर वो इतना लंबे समय वो दुष्ट आत्मा रही, तो वो तो फिर इतने दिन में तो बहुत कुछ उसने उथल पुथल कर दिया होगा।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, अब हाँ जी, बहुत लंबे से। बहुत, तीन चार बार तो मैंने आत्महत्या की भी कोशिश की थी।
हम्म,
घर में भी जैसे कोई नहीं रहता तो कभी मैं वो लक्ष्मण रेखा आती वो खाने लग जाती, कभी कुछ फांसी लेने लग जाती, ऐसे होते थे हालात।
तो आप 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 देखिए थोड़ा सा कि कितने सालों तक जो दुष्ट आत्मा थी वो इनके अंदर थी, है ना। बच्चा था, अभी पैदा होने वाला था और बच्चा चौबीस साल का हो गया और इतने साल तक थी, और दुष्ट आत्माएं इन्हें आत्महत्या के लिए वो उकसाती थी कि ये आत्महत्या करे, क्योंकि यूहन्ना दस दस में लिखा है शैतान आता है नाश करने के लिए। तो आ, ये इनके यही था कि मैं आत्महत्या कर लूं, और वो जैसे बता रहे वो चौक होता है जो लक्ष्मण रेखा कहते थे उसको, चौक चौक लगा देते हैं ताकि वो ना आए, आ, कीड़े कूड़े या कुछ ही ना आए, आए है ना।
हाँ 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 जी, हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, वो खा ली थी मैंने, दो बार खाई मैंने।
अच्छा, दो बार वो खा ली भी मैं मर जाऊं।
हाँ जी। हाँ, फांसी भी खाई एक बार तो, चुन्नी बांध के पंखे को कमरा बंद करके अंदर फांसी भी खाई।
और अच्छा, चुन्नी पंखे से चुन्नी बांध कर मतलब फांसी गले में ली।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, बच्चा पेट में था उस वक्त खाई थी मैंने।
तो तो ये सब दुष्टात्मा ने आपको मतलब ऐसा कर रखा था, बुरा हाल कर रखा था,
हाँ, अंदर से अंदर से उकसाती थी भी, खड़ी नहीं होना, सारा दिन बेहोश पड़ी रहती थी, कुछ नहीं खाना पीना भी नहीं था।
पूरा पूरा दिन बेहोश रहते।
हाँ जी, पूरा दिन बेहोश रहती थी, उठ ही नहीं पाती थी। जब भी उठती थी बस मरने की कोशिश करती थी।
हम्म, तो जब उठते थे तो यह होता था भी मैं मारी जाऊं, आत्महत्या कर लूं, तो इन्हें सारा दिन बेहोश पड़े रहते थे।
हाँ बस। हाँ। हाँ जी।
तो फिर तो इधर उधर आपको काफी दिखाया होगा,
बहुत बहुत ज़्यादा लेके गए पूरे, ऐसी कोई जगह नहीं होगी जहाँ मेरे को नहीं लेके गए।
धार्मिक जगह पे लेके गए होगे, और कोई तांत्रिक के पास जहां सियानी सुनी।
हाँ जी, हाँ जी। सबके पास लेके गए हैं।
अच्छा
कोई हॉस्पिटल भी, कोई तांत्रिक, कुछ भी नहीं छोड़ा, ऐसी जगह कोई भी नहीं छोड़ी।
अच्छा, तो आप हॉस्पिटलों में लेकर जाए, अस्पतालों में लेकर गए आपको, डॉक्टरों के पास दवाई वगैरह दिलाते रहे आपको।
हाँ हाँ जी, अस्पतालों में ले, हाँ, सिर में बिजलियाँ भी दी थी।
अच्छा, तो आप आप देखिएगा सिर में आ, करंट लगाते थे, जैसे वो, वो डॉक्टर बिजली करंट, बिजली का करंट देते थे डॉक्टर
सिर में बिजलियाँ भी दी थी। वो बिजली की तार, हाँ जी, हाँ। हाँ, रोज दो घंटे लगाते थे, शाम को दो घंटे सुबह।
रोज।
हाँ जी, रोज डेली।
कितने दिन तक?
तीन महीने एडमिट रही थी मैं पूरे।
तीन महीने अस्पताल में आप एडमिट रहे और बिजली के करंट सुबह और शाम दो दो, दो बार लगाते थे।
हाँ जी, तीन महीने। हाँ जैसे मेरे को हॉस्पिटल से घर पे लेके जाते, मैं जाते बेहोश हो जाती थी, बेहोश नहीं रहती थी, फिर मेरे को हॉस्पिटल ले आते तो हॉस्पिटल।
हम्म हम्म। तो किसी को ये पता ही नहीं चला भी ये तो दुष्ट आत्मा है, वो तो वो सोच रहे होंगे भी ये इसके दिमाग में पागल हो गई है।
हाँ जी। हाँ दिमाग में उन्होंने कहा इनके इसके दिमागी प्रॉब्लम है, इसके दिमाग की नाड़ियाँ खत्म हो गई हैं, इस वजह से ये ऐसे करती है।
हम्म। अच्छा, दिमाग की नाड़ियां खत्म हो गई है तो इसलिए और ज्यादा करंट, बिजली का करंट लगाते थे।
हाँ जी। हाँ जी, रूप सिडाना डॉक्टर।
आ, आप आपको पता था, चलो अपने डॉक्टर का नाम नहीं लेते, अच्छा आपको पता था कि ये करंट लगाते हैं या कैसे, आपको पता चलता था?
हाँ उस टाइम पता चलता, सिर्फ आंखें और कान काम करते थे मेरे, बाकी शरीर काम नहीं करता था। जी।
अच्छा, आंखें और कान, कान कानों से सुनाई देता, आंखों से दिखाई देता था, बाकी पूरे बॉडी में कोई पता नहीं चलता था क्या हो रहा।
हाँ जी। हाँ हाँ जी बस। नहीं कुछ नहीं पता चलता था, ऐसे पड़ी रहती थी बस।
हम्म। अच्छा, तो तीन महीने ऐसे हॉस्पिटल में तो ऐसे करंट लगाते रहते वो।
हाँ जी।
अच्छा। हम्म हम्म
बेटी भी थी पास में, सारे थे, पर घर बेटी की शादी करने में घर में खाना बना जाए कोई नहीं था, होटल से खाते थे, कुछ भी नहीं था घर में।
हम्म हम्म हम्म।
फिर सारा कमा कमा के।
तो फिर सिया, सियाने जो सियाने कह देते हैं या तांत्रिक कह देते हैं या धार्मिक जगह पे आप जाते थे, वो क्या कहते थे?
हाँ जी हाँ जी। वो उन कुछ कभी ताबीज देते थे, पानी में मिला के दे दो इनको, कभी कोई राख देते थे जैसे वो पानी में घोल घोल के देते रहो कोई।
तबीज वगैरह देते थे, क्या कहते हैं? हम्म। अच्छा, बबूती जैसे कह देते हैं भी राख दे दी थी भी इसको खा, खा लो और पानी में घोल कर पिलाओ, तबीज घोल कर पिलाओ, ठीक हो जाएगी।
हाँ हाँ जी हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
अच्छा।
बहुत किया, कोई भी तांत्रिक ऐसा नहीं छोड़ा, ना गंगानगर में ना बाहर कहीं, कहीं भी नहीं छोड़ा कोई भी।
हम्म। तो मतलब ये शहर में गंगानगर में भी और सब जगह पे आप उसका इलाज कराते रहे।
हाँ जी। हाँ जी, सब जगह पे गए, जहाँ जहाँ किसी ने जैसे बताते हैं कि कोई बताता यहाँ ले जाओ वहाँ ले जाओ, वहीं लेके जाते थे।
हम्म। ठीक ठीक है। और मैं नाम नहीं लेना चाह रहा, बड़ी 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 जगह पर भी आप जाते रहे होंगे जो धार्मिक जगह है।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी लेके गए थे।
हाँ, भी ये इसको कहीं ना कहीं आराम आ जाए, बहुत नाक रगड़े और बहुत कुछ किया होगा।
हम्म, हाँ जी बहुत कुछ किया।
हम्म। तो फिर आप ऐसे ऐसे बीमारी में पड़े रहे, दुष्ट आत्मा किसी से नहीं निकली, पता चल गया था उनको भी दुष्ट आत्मा है, पता चल जाता था भी इसके दुष्ट आत्मा है, भूत है इसमें अंदर, लेकिन उसको निकाल नहीं सकते थे।
हाँ जी। किसी से भी नहीं निकली। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। निकाल नहीं जाते थे कोई भी।
हम्म।
किसी किताबी ने एक बार तो मैंने मेरे बेटे के ही कबाड़ी उठा के मार दी थी उसके पैर पे, अभी भी निशान है मेरे बेटे के।
अच्छा, कुल्हाड़ी जो होती है लकड़े काटने वाली, लोहे की कुल्हाड़ी जैसे लकड़ी काटते हैं, तो वो आपने उससे मारी बेटे, अपने बेटे को मार।
हाँ हाँ जी, लो, लोहे की कुल्हाड़ी थी। हाँ हाँ जी। हाँ मेरे बेटा मेरे को रोक रहा था फांसी खाने से, मैं फांसी लगाने लगी तो वो मेरे को रोकने लगा, तो मैंने कबाड़ी उठा के उसके पैर के ऊपर मार दी जोर से, उसके पैर पे अभी भी निशान है।
हम्म। अभी भी निशान उसके पैर पर है।
हाँ जी हाँ जी।
तो आ, फिर तो आपके हालात तो धन संपत्ति पैसे के मामले में तो
सब हाँ जी सब कुछ खत्म हो गया था, मकान पूरा हमारा पंद्रह लाख का मकान था, मेरे ऊपर ही खत्म कर दिया सारा।
पंद्रह लाख का मकान जो था आपका अपना मकान था, वो बिक गया, तो बिक गया, फिर आप किराए पे गए रहते, किराए पे रहने लग गए।
हाँ हाँ जी खुद का। हाँ जी। हाँ किराए पे पाँच हजार किराया भरते थे।
अच्छा, तो किराए पे रहने लग गए आप।
हाँ जी।
तो काम जैसे ये आपका पति काम कुम कैसे?
दुकान पे भी, दुकान पे काम करके आते थे सुबह से, जाम कर जाए कमाई करके आए, आके मेरे को हॉस्पिटल में डॉक्टरों के पास दे देते थे, जितने भी कमा के जाते थे।
हम्म।
वो ऐसे करते करते कर्जा और ज़्यादा चढ़ गया।
कर्जा हो गया था आप पर?
हाँ जी।
हम्म।
दस से पंद्रह लाख से ऊपर भी हो गया था मेरे ख्याल।
दस पंद्रह लाख ऊपर हो गया था।
हाँ जी।
हाँ।
रोज की दो हज़ार किस्त बैठती थी हमारी जिससे।
दो रोजाना दो हजार किस्त देते थे।
हाँ जी दो हज़ार।
भी ब्याज बूज और जो कुछ किस्त देनी थी वह आप उनको लोगों को देते थे।
हाँ जी। हाँ, दो हज़ार देते थे।
तो किराए पे फिर अपना घर छोड़कर अपना घर बिक गया और खुद किराए पे रहने रहना पड़ा तो कितनी मुश्किल होती है ना।
हाँ जी।
और पहले कैसे हालात थे और कैसे हालात बिगड़ते गए। हम्म, तो खैर तो फिर आप आए जा प्रभु में आए, यानी कि आप कैसे परमेश्वर में आए?
हाँ जी। मेरे पति यहाँ पे चाबी आ, पास आपके पास आए थे, चाबी लगा बाइक की लगाने आए थे, तो तब आपने चाय के लिए उनको पूछा।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा, ठीक ठीक। तो वो मतलब ये हुआ था, मैं आपको थोड़ा बताना चाह रहा हूँ कि क्या हुआ कि आ, हमारे बाइक की चाबी जो थी वो आ, गुम हो गई। तो मेरे बेटे कहने लगे वो चाबी गुम हो गई, क्या करें कैसे करें। तब आ, हमारा शहर जो है उसके मेन जगह पर इनकी जो है वो दुकान है, ये चाबी ताले बनाते हैं, इनके पति जो हैं काम करते हैं। तो फिर उसको हम लोग लेकर आए थे। वो कहता भी कितने पैसे लूंगा, कह रहा था दो सौ रुपये।
हाँ जी।
हाँ, तो वो कहता मैं दो सौ रुपये लूंगा। तो उसने कहा ठीक है कोई बात नहीं, आपको दो सौ रुपया दे देंगे, आप आओ और हमारी वो चाबी इसकी डुप्लीकेट बना कर दो। तो वो घर पर आया। जब वो घर पर आया तो फिर हम लोगों ने उससे बात की, दो सौ रुपया भी दिया, यानी कि नहीं दिया, दो सौ रुपया भी दिया। फिर बात की क्या हुआ था उस दिन फिर?
वो आपने कहा चाय पे कहते नहीं पा, आ, पास्टर अंकल जी मैं आपको आप मेरे को ऐसी चाय दो कि हमारे दुख सारे ख़त्म हो जाए।
हम्म हम्म
तो आपने पूछा क्या बात क्या, उन्होंने फिर बताया मेरी पत्नी की हालत ऐसी रहती है, सारा दिन उठती नहीं है, बेहोश है, ये वो सारा ही बताया। फिर उन्होंने जैसे आपने पहली बार प्रेयर करी उसी वक्त ही मेरे को घर पे बैठे ही सेट हो गई थी।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा ठीक है। यानी कि जब वो बात कर रहे थे, मैं मैंने मुझे याद है, मुझे मैंने उससे पूछा था कि कैसे हैं आप, या कुछ बातें की थी, और फिर वो कहने लगे मेरे घर का बहुत बुरा हाल है और मेरे घरवाली बीमार है और ऐसे हम तो लुट गए हैं, मेरे ऊपर मुझे याद ये कह रहा था मेरे ऊपर कर्जा बहुत है, कर्जा बहुत है, मेरे ऊपर कर्जा बहुत है, ऐसा कहता था।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। उस वक्त पंद्रह से बीस लाख कर्जा था।
पंद्रह बीस लाख कर्जा था।
हाँ जी।
तो फिर यहाँ पर हम लोगों ने, हाँ वो कह रहा था मुझे, मैंने कहा चाय पी लो बनाते हैं आपके लिए, कहता नहीं चाय नहीं पीनी, बस ऐसी चाय पिला दो भी जो मुझे मेरा सारा कुछ दुख दूर हो जाए।
हाँ। ऐसे चाय पिला दो। हाँ जी। हाँ जी।
तो हाँ, तो फिर जब यहाँ प्रार्थना की तो आप घर पर थे, तो घर पर ही आपको आराम आ गया,
हाँ जी। हाँ, उस दिन मैंने दवाई नहीं ली।
दवाई नहीं ली उस दिन आप।
हाँ जी, मेरे को आके दुकान से आए तो कहते आज दवाई ले ली तूने? मैं क्या, उस दिन होश भी था मेरे को, जैसे सारा दिन बेहोश पड़ी रहती उस दिन होश था।
हम्म हम्म हम्म
कहते तो ठीक है, मैं कहा हाँ ठीक हूँ। कहते तूने दवाई ली है? मैं नहीं ली मैंने। कहते चलो ठीक है कोई बात नहीं, नहीं ली तो आज तो ऐसे सो जा, कल सुबह अपने को कहीं जाना है।
हम्म।
तो उस
तो फिर आप चर्च कब आए? एतवार के दिन?
उसी उसके दूसरे दिन ही आए थे।
दूसरे दिन आ गए।
हाँ जी।
दूसरे दिन एतवार था या वैसे ही था?
हाँ, नहीं संडे नहीं था। हाँ जी।
वैसे आए, संडे नहीं था उस दिन।
उस वक्त वो चिकनगुनिया बुखार चढ़ा हुआ था मेरे, उस वक्त भी, भी कोई हालत ऐसी थी कि पैरों से चल भी नहीं पा रही थी, तब लेके आए थे।
अच्छा अच्छा, आपको चिकनगुनिया हुआ था, बुखार हुआ था, और फिर मतलब जिस दिन चाबी बनाने आए उस दिन दूसरे दिन ही आप यहाँ चर्च में आ गए, दूसरे दिन चर्च में आए, तो फिर आप उनके लिए प्रार्थना की गई।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ हाँ जी, उसके दूसरे दिन। हाँ जी, अब प्रेयर की थी यहाँ पे, प्रेयर करते उसी वक्त ही ठीक हो गई थी मैं।
ओके, सो परमेश्वर का धन्यवाद। उस उस दिन से आ, आ, आपके जो दुष्टात्मा है वो निकल गई।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, तीनों के तीनों निकले, कभी वो दिन है और आज का दिन है, कभी नहीं है।
उसके बाद कभी दुष्टात्मा नहीं आई ना, आ, उसके बाद कभी दुष्टात्मा नहीं आई।
नहीं।
और फिर
फिर एक महीने बाद हमने बपतिस्मा लिया यहाँ से।
एक महीने बाद बपतिस्मा ले लिया।
हाँ जी।
हाँ, तो एक महीने बाद बपतिस्मा लिया।
हाँ जी, बपतिस्मा लेने के बाद कर्जा भी उतर गया हमारा सारा, जो दो हज़ार रोज के देते थे लोगों को, अब वो सौ रुपया रह गया है भी।
फिर अच्छा, 2000 जो एक दिन की किस्त थी अब वो सौ रुपये रह गई है, यानी कि वो कर्जा भी उतर गया आपका।
हाँ जी, दो, हाँ जी, अब सौ, हाँ जी, बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु का।
परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। और फिर जो
मकान भी हमारा खुद का बन गया।
हाँ मैं आपके घर पे गया था, मुझे याद है, तो मकान, अपना मकान ले लिया आपने, है ना।
हाँ जी, आपका हाँ जी, खुद का ले लिया।
ये प्रभु यीशु मसीह ने आपको अपना मकान भी ले दिया, किराए के मकान से निकले अपना मकान लेकर दे दिया, और बीमारी निकल गई।
हाँ जी, बहुत बहुत, हाँ जी। हाँ जी, बीमारी भी सारी निकल गई अब तो उसको।
तो अब फिर आप कहते हो मैं मरना है, फांसी लेनी है कि नहीं कहते?
नहीं, अब नहीं, अब तो जीना है प्रभु के लिए।
अब नहीं कहते। <laughs> अब तो जीना प्रभु के लिए जीना है, ठीक है।
हाँ जी।
तो अब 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 ठीक है, तो आपका पति भी ठीक है अब?
हाँ जी, ठीक है। अभी इनकी दो तीन महीने पहले हड्डी क्रैक हो गई थी तीन, तो डॉक्टर ने कहा कि बिल्कुल ही रेस्ट करो, बेड रेस्ट।
हम्म हम्म
तो एकदम से मैंने कहा नहीं, बेड रेस्ट तो बाद में करेंगे, पहले पास्टर जी के पास चलते प्रेयर करवाते हैं।
हम्म।
आपके पास आके प्रेयर करवा के गए थे, प्रेयर कराने के दूसरे दिन जाके अल्ट्रासाउंड कराए तो उनकी सारी दूसरे दिन ही हड्डियाँ जुड़ गई।
अच्छा, मतलब तीन हड्डियां टूटी थी, तीन हड्डियां टूटी थी।
हाँ जी, तीन हड्डी। हाँ जी, कमर की।
और और किस अल्ट्रासाउंड में, एक्सरे में आई, एक्सरे में आई, एक्सरे में आई थी।
हाँ, एक्सरे में तीनों एक्सरे कर है। हाँ जी।
तो एक्सरे में तीन हड्डी टूटी हुई आई थी।
हाँ जी।
और जब मैंने प्रार्थना की दूसरे दिन फिर एक्सरा करवाया, एक्सरा करवाया, हम्म,
हाँ, उस दूसरे दिन ही हमने, हाँ जी, अल्ट्रासाउंड कर, एक्सरे किया डॉक्टर ने, उसने उसी वक्त क्या है, ठीक, ठीक होगी आपकी हड्डी।
हड्डियां ठीक हो गई हैं।
हाँ जी।
हड्डियां देखो प्रभु यीशु मसीह कैसे काम करता है। आज से मैं कहना चाहता हूं प्रभु यीशु मसीह कैसे काम करता है।
हाँ जी, एक दिन में।
एक्सरे में हड्डी टूटी आई है और प्रार्थना के बाद अगले दिन जाकर वो एक्सरा करवा रहे हैं और उसमें हड्डी जुड़ी आई हुई है। हालेलुया। ये प्रभु यीशु मसीह का काम, अद्भुत काम, चमत्कार करने वाले परमेश्वर हैं। और मुझे याद है आपने पवित्र आत्मा पाया ना,
हाँ जी, बत्तीस लेने के दो महीने में पवित्र आत्मा पाया।
बपतिस्मा लेने के दो महीने बाद पवित्र आत्मा पा लिया आपने।
हाँ जी, हाँ जी, दो महीने बाद अन्य भाषा मेरी भरपूर ही, पूरी भरपूर।
अन्य भाषा मिली, पवित्र अन्य भाषा मिली, पवित्र आत्मा पाया, पूरी तरह से पवित्र आत्मा से भरते हो ना, पूरा पूरा है ना।
हाँ जी, हाँ जी,
और आपके पति भी पवित्र आत्मा पाया उन्होंने।
हाँ जी। किसी के लिए प्रेयर कराते हैं, मेरी भाभी को भी कैंसर हो गया था, उनके लिए आपसे ही प्रेयर करवाई थी यहीं से।
हम्म
उनके भी डॉक्टर ने कहा भाई आज जैसे एडमिट किया उनको तो डॉक्टर ने कहा कल इनका ऑपरेशन होएगा, इनके गुर्दे में कैंसर फैल चुका है इतना ज़्यादा, गांठ इतनी बड़ी बताई थी, हमने खुद देखी थी, उन्होंने दिखाई डॉक्टर ने।
हम्म हम्म।
तो मैंने आपको फ़ोन किया यहाँ पे, तो आपने प्रेयर करी, तो मैंने कहा भाई पास्टर जी ये बात है, आपने प्रेयर करी तो वहाँ पे जाके दोबारा अल्ट्रासाउंड कराया, डॉक्टर कहना अभी तो कल, कल तो करवाया, उसमें तो अल्ट्रा आ कैंसर आ रहा था, आज तक कुछ भी नहीं है इनके।
अच्छा, आपकी भाभी के मतलब गुर्दे में?
हाँ जी। हाँ जी, गुर्दे में। एक गुर्दा पूरा निकाल रहे थे, दूसरे दिन ऑपरेशन था।
गुर्दे में। एक गुर्दा पूरा ऑपरेशन से निकाल रहे थे।
हाँ जी।
तो क्या आ, मतलब कह रहे थे कि इसमें गांठ है, कैंसर की गांठ है, तो वो उसका ऑपरेशन कर रहे थे।
हाँ, कैंसर की। हाँ जी। हाँ।
तो फिर आपने मुझसे फ़ोन पर ही प्रार्थना कराई, फ़ोन पे प्रार्थना कराई, और अगले दिन फिर आप उसके पास गए, डॉक्टर के पास।
हाँ, फ़ोन पर ही करवाई थी वही, हॉस्पिटल में ही। हाँ, अगले दिन फिर अल्ट्रासाउंड करवाया डॉक्टर ने दोबारा, कहते एक बार और करवाते हैं कितनी बड़ी है और कहाँ पे और ज़्यादा फैली हुई है।
हम्म।
तो जैसे ही करवाया तो डॉक्टर कहता आज तो कुछ भी नहीं है, इनके कल तो गांठ आ रही थी।
एक दिन, अच्छा वो डॉक्टर खुद कह रहा भी कल तो गांठ आ रही थी और आज है ही नहीं है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ।
मतलब एक दिन का ही फर्क हो ना, एक दिन पहले किया और फिर दोबारा दूसरे दिन को
हाँ जी, हाँ जी, एक एक दिन पहले Prayer करवाई, दूसरे दिन अल्ट्रासाउंड कराया तो उसमें कुछ भी नहीं आया।
उसमें कुछ नहीं आया, पहले वाले में आया और प्रार्थना वाले के बाद वाले में नहीं आया, वो गांठ नहीं है, नहीं तो उसका ऑपरेशन हो जाता है, एक गुर्दा निकाल देते उसकी तो उम्र ही कम हो जाती, एक गुर्दे से जीते जीना भी मुश्किल हो जाता।
हाँ जी, पहले वाले में आया। हाँ, पर हाँ जी, सब। हाँ हाँ, पूरा गुर्द। हाँ जी, दो बच्चे हैं उसके छोटे छोटे, तो मैं रोने लगी थी।
हम्म
मैं कहना नहीं, मैं Prayer करवा देती हूँ, बाकी करने वाला परमेश्वर है।
हम्म
तो मैंने उनको कहा भी था, कहते ठीक है।
चलो प्रभु का शुक्र करते हैं।
हाँ जी, धन्यवाद प्रभु जी का।
हाँ हाँ। एक आप अभी थोड़ी देर पहले आप बात कर रहे थे, वो किसी के बच्चे नहीं थे, तो क्या था वो?
हाँ जी, वो हमारे पड़ोस में है एक, तो उनके बारह साल हो गए शादी को, उनके बच्चा नहीं था।
अच्छा। हम्म।
तो मैंने सुमन भैया यहाँ पे आपको भी किया था शायद फ़ोन, और सुमन भैया को भी किया, तो Prayer करी, अब उनके बच्चा होने वाला है।
हम्म हम्म। ओके। अच्छा, बारह साल हो गए थे शादी को, बारह साल शादी को हो गए, बच्चा नहीं था कोई भी, संतान नहीं थी।
हाँ जी, बारह साल के बाद अब पाँच महीने से प्रेग्नेंट है। हाँ हाँ जी, कोई नहीं।
तो आपने सुमन से प्रार्थना करी, यानी मेरे बेटे से प्रार्थना करवाई, तो फोन पे प्रार्थना कराई, फोन पे प्रार्थना कराई, तो अब पांच महीने है उसे।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हाँ, फ़ोन पे करवाई थी। हाँ जी। हाँ जी, पाँच महीने।
सो प्रभु का धन्यवाद करते हैं, परमेश्वर का शुक्र करते हैं।
धन्यवाद, बहुत बहुत।
अब अब घर में कोई दिक्कत नहीं है,
नहीं, कोई दिक्कत नहीं, बहुत खुश है परमेश्वर की वजह से।
आप भूत भगाने वाले हो।
हाँ जी।
<laughs> सर परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। आपने देखा है कितनी बड़ी समस्या थी इनकी, कितनी बड़ी अद्भुत, है ना, इतना अद्भुत चमत्कार परमेश्वर ने किया कि सारी समस्या से इन्हें बाहर निकाला, उन दुष्ट आत्माओं से कैसे बाहर निकाला आप, आपने सुना है इनके। और क्योंकि ये इतनी लंबी गवाही होती है, इसको हम लोग शॉर्ट में आपसे बात करना चाहते होते हैं कि आपको पता चले कितने इन्होंने दुख झेले, कितनी रातें जाग जाग कर निकाली, कितने दिन रो रो कर निकाले, कितनी रातें, और बिजली के करंट कैसे लगते रहे ना, हैरानी है मुझे इस बात के लिए। तो बिजली के करंट लगते और दुष्ट आत्मा कैसे फांसी इनको लेने के लिए बोल देती, ये मैंने बहुत बार देखी हुई लोगों में ये बात कि दुष्ट आत्मा उन्हें आत्महत्या करने के लिए बहुत उकसाती हैं। ये तो हमारे बहुत केस आए हैं। तो आ, ऐसा कैसे, कितने कैसे बुरे हाल थे इनके, लेकिन घर जो अपना मकान था, बड़ा मकान था इनका, वो बिक गया, किराए पे चले गए, पर यीशु मसीह के पास आए तो अपना मकान मिल गया ना। कैसा महान परमेश्वर हमारा काम करने वाला। सो प्रभु यीशु मसीह आपको बहुत आशीष दें, प्रभु यीशु मसीह आपके साथ रहें, प्रभु यीशु मसीह आपकी मदद करें। आमीन।